हेलो प्रेंट्स आज मैं आप handheld को साथ है कर दो थे एक उपन किक छ थेखे-घ्र करी पिए। और एक हम्याज क्या है, तो अगे वीडियो में बताँगी मेरे साथ्मं आ ओ disponशGO प्रोपनी 높थ इसके लिए पढल यह साथ थे खक्या लगेगा ना तो यह अच्छे से पक्के रेडी हो जाएगा और इसमें एट कर लेंगे एक आलू तो देखिए इसका सिटी लगाने के लिए मैं छोड़ दे उधर और इसके बास से मैं ले रहे हूं ग्रेवी के लिए दो टमाटर तीन से चार मिर्ची और अद्रक बस इसी से हम । हम शीका प्लेफिद बाना से मैं वहारे बनाना है एक अच्छा सा पेज्ट टमाटर कौ दूलकर अच्छे से और कट कर लेंगे गएं दो हर्योंगे है और यहां पर देखिए मेरा कैमरा गिः गीर गया है तो मैं इस्को ठीक कर रही हूं कि इसको अधिया पिर तो यहां पीनों मिला दियों उसके बाद से चोटी बाली कटोड़ी से 1 कटोड़ी दही मिला रही हो और जीरा पाउडर इस को नहीं मिलाना है इसको मैं लखोंगी तड़के के लिए तो देखे यहां पे पेस्ट बनके तयार हो गया है उसके बाद से यह मुमफली भी अपना बॉयल होके रेडी हो गया है इसमें देखे बहुत अच्छे से बॉयल हो गया है और एक आलू जो एड़ किया हुआ था न वह भी इसी में पग गया है तो चलिए अब चलते हैं गैस क इसके बाद तढ़के में जीरा डाली हूँ और मोद जीरा को अच्छा से पकने देंगे थोड़ा सा सुनहरा हो जाता है जीरा न तो बहुत अच्छा उसका टेस्ट आता है न जल्ले और न ही मतलब ध्यल्द पच्ल"? हम आपने है अशल हम समल्म किया है उसके बास से इसमें म जो टमाटर, मिर्च और अद्रक करपेष्ट बना के रखा हूगा है इसको इसमें एड़ कर देना है इसको अच्छे से पका लेना है अब इसको चलाना है एक मिनट चला के उसके बाद से दो से तीन मिनट के लिए इसको ढख चोड़ देंगे तकि अच्छे से पक जाएगा अब यहां पर अच्छे से चला दी हूँ इसको और अच्छे से चल जाएगा ना तो बहुत अच्छे से पकते रेडी होगा तो देखें यहां पर 1 मिनट हो गया इसके बाद से अब मैं से अब इसमे पानी है तो अभी मैं इसको 1-2 मिनट और पकांगी तो मैं फिर छोड़ दे उसके बाद से देखिए अब यह पख्के रेडी हो गया है अब इसमें हम मिलाएंगे स्वाध अनुसार नमक तो सेनह नमक ही मिलाएंगे इसमें है तो दो चला ये और चला के पिर इसको दो से तीन मिनट के लिए ढखके छोड़ दीजिये तो देखें यहां पर मैं इसको ठकक चोड़ दी उसके पास से फिर पक्के रेडी हो गया है आप यह देखें यह बहुत अच्छे से पक्के रेडी हो गया है अब इसमें मिला लेना अपना मौमफली जो वाइल करके रखा हुआ है उसको मिला लेंगे इसके बाद इसमें एक अलू जो बोल किया हुआ था उसके बाद इसमें मिक्स कर लेंगे और देखिये बहुत अच्छे से यह ना मिक्स जब हो जाएगा तो इसकी ग्रेवी जो बनेगी वह बहुत गाड़ी इसलिए मैं इसमें आलु और चाहें तो करें या ना करें ग्रेवी में तो और मुंफली का जो पानी बचा हुई है न वही आड़ करें इसमें डाल रहें हूं नुब लाइन अफे टेस्ट लाएगा इसमें तो आप इसको पानी को इसे ज़ुदो पेड़ कर दो ताकि अच्छे से पक जाए कि पांच मिनाट बार है देखें कि पांच मिनाट बाद इसको खोलना है ने झाल देखेंक सकतन transition है और यह बहुत ही खुब सूरत सब्सक्राइब सेफिर्ल आप přेस्ट है पसितु कि और माम फुली को उड़ीर आपधी और टुक्ष है तो कि और चलिए और दिएव्गना में इसा कुछ नहीं चले रहा था तो कि यहां पैर धनिा पथा मैं आगे लुडियों में बता रहे हुं कि यहां पर धनियापता मिक्स कर दी और गैस का फ्लेम देखिए अभी बंद नहीं की हूँ ताकि इसका जो फ्लेवर है न वो इसके अंदर पूरा अच्छे से भीं जाएगा ऐसे ही चलाईएगा तुसको ढ़के छोड़ दीजिएगा दो से तीन मिनट के बाद इसको दूसरे बरतन में निकाल लेंग पर ही कह सब्सक्राइगा रहीं मैं आधा से ऊत्राइग सब्सक्राइगा वानने करूट श्युक्स बेद्खेजानक में नहीं हो तो आधा बन गया तो आधा पे कैसे चोड़ दे और आधा भी नहीं बीच में बस थोड़ा सा चूटा हुआ था तो मैं इसको पूरा की और डर डर के मुझे में बहुत डर लग रहा था ऐसे में तो पूरा उहम बनाई इसको और उसके बाद धनिया पत्ता से इसको डेकोरेड की क और आरे किनारे कर रही थी फिर मेरे मन में यह चल रहा थाना कि मैह पूरा ही इसको ढड़ का किया बोलो मेरे पर सही में बताउं तो मेरे पास कोई इसा the oldना यह जिसको मैंAngहों कि क्या ऐसा मुरे मन में तो कुछ ऐसा चल नहीं रहा था लेकिन फिर भी कैसे ऐसे बना मुझे ये खुद नहीं समझ में आ रहा है और भी ये अन्य है न तो इसके लिए और नहीं कुछ ड्रॉइंग होता बन जाता तो उसका समझ में आता है कि हां चलो ड्रॉइंग कर रहे थ गलत तो ऐसे कुछ नहीं है मुझे इतना तो पता है लेकिन फिर भी जैसे खाने पर ऐसा कुछ बना है न तो इसके वज़ा से थोड़ा सा मुझे डर लग रहा था और वकिया कुछ नहीं है यह तो भगवान की महिमा है कि मेरे हाथ से ऐसा कुछ बना है और मेरे खाने में बना मुझे बहुत डर लग रहा था तो फिर में बाद में इसको सोची कि नहीं आप ऐसे तो छोड़ नहीं सकते हैं तो फिर इसको निकाली किनारे किनारे से फिर भी मतलब हाद ही है तो टच हो ये जाएगा तो देखिए यहां पर यह बनके रेडी हो गया है और आप मुझे नहीं है क्या है क्या नहीं है तो आप लोगों को कमेंट करना मुझे बहुत इंतजार रहेगा और जरूर बताईएगा कमेंट में वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कमेंट सेर चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए फ्रेंट्स बेल आइकन को जरूर दब तो मतलब अब उस समय भगवान क्या कहवाना चाहते हैं क्या करना चाहते थे मुझे नहीं पता है इसके बारे में और ब्रत के लिए ही मैं बना रही थी तो जो ही है वह आप लोगों के सामने मैं रखी हूँ तो चलिए फिर पसंद आएगा तो लाइक कमेंट सेर जरूर करिएगा चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लिए फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तक तक के लिए बाई बाई और जै माता दी दोस्तो ओम नमस्षिवाई इसको देखके तो बिल्कुल बंता है बोलना ओम नमस्षिवाई